So hello guys, मेरा नाम है साजी सैफी and you're watching Gyan Drops. दोसों, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि हम किस तरह से SBI के IRCTC रूपे क्रेडि कार्ड को एपलाई कर सकते हैं, इस वीडियो के अंदर मैं आपको complete step बताने वाला हूँ इस क्रेडि कार्ड को एपलाई करने का अगर आप इस क्रेडि कार्ड के बारे में detail में जानना चाते हैं, इस क्रेडि कार्ड के benefits के बारे में जानना चाते हैं, features के बारे में जानना चाते हैं, तो इस topic में मैं already एक वीडियो बना चुगा हूँ, आपको उस वीडियो का link इस वीडियो के description में मिल जाएगा आप directly उस link पे click करके आप इस credit card के सभी features और benefits के बारे में जान सकते हैं इस credit card को apply करने का जो process है वो काफी जादा लंबा है तो ये video थोड़ा सा लंबा होने वाला है अगर आप इस credit card को चाते हैं तो आपको इस video को बिना skip करें लाज तक देखते रहना है तो दूसर सब पहले आपको वीडियो के description में इस credit card को apply करने का link दिया है आपको उस link पे click करना है और जैसी आप link पे click करते हैं photograph होना चाहिए और साथ में आपके पास एक bank account number की detail भी होनी चाहिए bank account आपका किसी भी bank में हो सकता है ज़रूरी नहीं कि आपका SBI के अंदर ही हो और उसके बाद आपको start apply वाले option पे click करना है और जैसी आप apply वाले option पे click करते हैं लेकिन detail में अगर आपको इस credit card के benefits को जानना है तो video के description में दिए गई link को follow करके आप उस video को दीख सकते हैं जो कि मैं already पहले ही बना चुपा हूँ and simply अब आपको next step में personal details वाले option पे click करना है इस credit card को apply करने के लिए आपको तीन step follow करने होंगे पहले step में आपको अपनी personal details देनी है second step में आपको अपनी professional details fill करनी है and third step में आपको अपनी KYC complete करनी है तो चलिए अब मैं आपको step by step सब पुश करके दिखाता हूँ तो simply आपको personal details वाले option पे click करना है and जैसी आप personal details वाले option पे click करते हैं next page पे अब यहां आपको अपना name type करना है and उसके बाद आपको अपना register mobile number यहां पर enter कर देना है and then उसके बाद आपको term and condition को accept करना है और उसके बाद आपको continue पे click करना है and जैसी आप continue पे click करते हैं तो आपके register mobile number पे एक OTP आएगा आपको उस OTP को यहां enter करना है और उसके बाद confirm OTP वाले option पर click कर देना है और उसके बाद next page पर अब यहां आपको अपनी city को find करना है तो जैसी आप अपनी city के 2-3 letter लिखेंगे आपकी city जो है यहां पर drop down menu के अंदर आ जाएगी यहां से आपको अपनी city को select करना है और उसके बाद अब यहां आपको अपना pan card number एंटर करना है और अपनी date of birth एंटर कर देनी है और उसके बाद आपको confirm पर क्लिक करना है और उसके बाद next page पर यहां अब आपको अपनी mother's का name टाइप करना है अपनी email id यहां enter करनी है और उसके बाद जो यह आपको दो option देखने को मिल रहा है referral code और frequent failure number आपको इन दौनों को skip करना है enterment condition को accept करना है and then आपको continue to step 2 वाले option पे click कर देना है so find guys हमारा पहला step complete हो चुका है हमने personal details सारी की सारी fill कर दी है अब आपको यहां अपनी professional details को fill करना है तो यहां सबसे पहले आपको select करना है कि आप एक solid person है या self-employed है या फिर आप एक retired person है तो फिलाल यहां से मैं self-employed person वाले option को select कर लेता हूँ and उसके बाद आपको continue पे click करना है continue पे click करने के बाद अब यहां आपको अपना address टाइप करना है कोल मिला के अपने office का यानि कि अपनी company का address यहां टाइप करना है pin code वगरा enter करने के बाद आपको continue to step 3 वाले option पे click करना है and then उसके बाद हमारी जो professional details है हमने उसको successfully fill कर दिया है और हमारा जो second step है हमने उसको भी complete कर लिया है अब next step में हमें KYC complete करनी है तो अगर आप SBI किसी भी credit card को apply करना चाहते हैं तो इससे पहले आपको एक काम और करना होगा simply आपको google play store पर जाना है और आपको digilocker नाम की application को install करना है अपने phone के अंदर और आपको digilocker के उपर ID बना लेनी है अगर आपको digilocker के उपर ID बनानी नहीं आती है तो वीडियो के description में मैंने उस वीडियो का भी link दिया है और directly उस link पर click करके ये जान सकते हैं कि आप किस तरह से digilocker के उपर ID बना सकते हैं तो तो अगर आपने DigiLocker के उपर already ID बनाई हुई है, तो simply आपको continue to DigiLocker वाले option पर क्लिक करना है KYC करने के लिए and उसके बाद यहां आपको अपना आधार card number enter करना है, capture code fill करना है and उसके बाद आपको next पर क्लिक करना है and जैसी आप next पर क्लिक करते हैं तो आपके registered mobile number पर जो भी mobile number आपके आधार card के उपर लगा हुआ होगा, उसके उपर एक OTP आएगा, आपको OTP को यहां enter करना है and उसके बाद आपको continue पर क्लिक करना है and जैसी आप continue पर क्लिक करते हैं तो continue पर क्लिक करने के बाद आपको next page पे अपने DigiLocker का जो password है यहां enter करना है and उसके बाद आपको continue पर click करना है and जैसी आप continue पर click करते हैं तो continue पर click करने के बाद आपके सामने एक और page open हो जाएगा simply यहां से आपको allow वाले option पर click करना है and जैसी आप allow वाले option पर click करते हैं तो allow वाले option पर click करने के बाद एंड उसके बाद आपके सामने एक और पेज ओपन हो जाएगा अब यहाँ आपको अपनी या तो वीडियो KYC कम्प्लीट करनी है या फिर आप आप उनलाइन बैंकिंग वेरिफेशन के जरीए अपने क्रेडि कार्ड की वेरिफिकेशन को कम्प्लीट कर सकते हैं अगर आप वीडियो KYC वाले ओप्शन को क्लिक करते हैं तो यहाँ आपको वीडियो KYC करनी होगी अपने फोटो वगरा अपलोड करने होगे लेकिन अगर आप अपने क्रेडि कार्ड को इंस्टेंट जनरेट करना चाहते हैं यानि कि अगर आप अपने credit card की application को जल्दी से जल्दी approved कराना चाहते हैं तो मैं आपको recommend करता हूँ कि आप second वाले option को choose किजिए online bank verification and उसके बाद आपको confirm पे click कर देना है and जैसी आप इस पे click करते हैं तो इस पे click करने के बाद next page पे आपको अपने father का name type करना है और उसके बाद आप अपनी qualification को select कीजी and उसके बाद अगर आपके पास दूसरा कोई credit card है तो आप उसका number यहाँ पर enter कर सकते हैं and उसके बाद आपकी जो mother का name है वो automatic आपको show हो जाएगा and उसके बाद आपको next पे click करना है and जैसी आप next पे click करते हैं तो next पे click करने के बाद आपका जो residential address है आप यहाँ से उसकी information को आपको fill करना है तो यहाँ पहले column में आपको resident select करना है आप अपने address के उपर कब से रह रहे हैं आपको उतने year यहाँ select करने and उसके बाद आपको third column के अंदर residential address वाले option को select करना है और आपका जो address है वो automatically यहाँ पर आपको show हो जाएगा और next option में आपसे पूशेगा कि आपका जो permanent address है और जो आपका residence address है क्या वो same है तो simply आपको यहाँ पर yes click कर देना है अगर है अगर नहीं है तो no click करना है and then उसके बाद आपको next पर click करना है and next पर click करने के बाद अब यहाँ आपको अपनी professional details को enter करना है professional details के अंदर आपसे आपका office number पूँचा जाएगा अगर आप यहाँ से इसको fill नहीं करना चाहते है तो simply आप next पर click कीजिए and next पर click करने के बाद अब यहाँ से आपको अपने office का address टाइप करना है and उसके बाद आपको next पर click कर देना है and उसके बाद next page पर अब आपको अपनी annual income बतानी है कि आपकी जो annual income है वो कितनी है simply यहाँ से आप अपनी annual income को type कीजिए और उसके बाद आपको submit पर click कर देना है and जैसी आप submit पर click करते हैं तो submit पर click करने के बाद next page पर आप से SBI की credit card को अपने family और friend के साथ refer करने के लिए बोलेगा तो simply आपको सबसे नीचे bottom में I don't want to refer वाले option पर click करना है and उसके बाद आपकी जो application number वगरा है वो आपको show हो जाएगी और उसके नीचे आपको generate OTP का एक option देखने को मिलेगा simply आपको generate OTP वाले option पर click करना है and जैसी आप generate OTP वाले option पर click करते हैं तो आपके mobile number पर एक OTP आएगा आपको उस OTP को यहाँ एंडर करना है and उसके बाद आपको login करना है and जैसी आप login करते हैं तो login करने के बाद आप यहां से आपके document upload करने के लिए आप से बोला जाएगा document के अंदर आपको क्या-क्या upload कर सकते हैं या तो आप one year का ITR या फिर six month का back statement या फिर आप six month का bank statement select कर सकते हैं अगर आपके पास file already आपके PC या mobile के अंदर है तो आप directly यहां से upload कर सकते हैं लेकिन अगर आपके mobile में या फिर आपके PC में या आपके laptop में अभी आपके पास file नहीं है तो आप directly भी upload कर सकते हैं अपने bank वाले option को select करके तो आपको second option को choose करना है upload document from bank और उसके बाद यहां से आपको अपनी bank को select कर लेना है यहां से आप bank statement वाले option को select कीजिए और उसके बाद आपको submit पर click कर देना है जैसी आप submit पर click करते हैं तो उसके बाद यहां से कुछ processing वगरा होगी आपको I agree वाले option पर click करना है यह जो processing का circle आपको घूमता हुआ दिखाई दे रहा है आपको इसके रोकने का wait नहीं करना है आपको directly I agree वाले option पर click करना है और उसके बाद आपके सामने एक page open हो जाएगा इस page के उपर आपको अपनी customer ID या फिर आपका जो net banking में आपका user name है आपको उसे यहां पर type करना है और उसके बाद आपना password यहां पर enter करना है और उसके बाद आपको next पर click कर देना है और जैसी आप next पर click करते हैं तो next पर click करने के बाद आपके सामने एक message आएगा कि you have successfully uploaded the documents खोल मिलाके आपने documentary successfully upload कर दिये हैं और उसके बाद आपको इस window को close कर देना है अब next step में आपको क्या करना है चलिए इसके बारे में मैं आपको बताता हूँ तो next step में आपको simply video के description में फिर से जाना है और आपको credit card apply करने वाले link पर click करना है और आप फिर से SBI की official website में आ जाएंगे और आपको फिर से यहां अपनी personal detail वाले option को select करना है यहां से आपको अपना नाम टाइप करना है अपना mobile number टाइप करना है और उसके बाद आपको submit पर click कर देना है और उसके बाद आपके पास फिर से OTP आएगा और जैसी आप OTP एंटर करते हैं तो OTP एंटर करने के बाद आपके सामने आपका नाम आ जाएगा और यहां आपको बताया जाएगा कि आप अल्लेडी एपलाई कर चुके हैं इस credit card को और उसके बाद यहां आपको एक continue का option देखने को मिलेगा simply आपको continue पर click करना है और जैसे आप continue पर click करते हैं तो continue पर click करने के बाद आपके credit card की यानि कि आपकी application का जो status है वो आपको show यहां पर हो जाएगा आपका credit card है वो चार step के अंदर clear होने वाला है सबसे पहले आपने application को submit कर दिया है और उसके बाद आपकी application का verification होगा and then उसके बाद आपकी application approved होगी and सबसे last माँ आपका credit card है वो आपको deliver कर दिया जाएगा लेकिन उससे पहले यहां आपको नीचे bottom में एक option देखने को मिल रहा है complete application now simply आपको इस पर click करना है and जैसी आप इस पर click करते हैं तो इस पर click करने के बाद आप यहां से आपको एक appointment schedule select करना है तो यहां से आपको एक pick up date select कर लेनी है and then उसके बाद एक आपको time slot select कर लेना है कि आप जिस time free है आप उस time को यहां से select कर सकते है and pick a location को आपको select करना है कि आप अपना office address पे जो credit card का verification करने agent आएगा आप उसको अपने office address पे बलाना चाहते है इस page पर आपको add on card के बारे में बोला जाएगा simply यहां से आपको skip add on card वाले option पर click करना है and उसके बाद आपके सामने एक और page open हो जाएगा so simply यहां से आपको skip benefits वाले option को click कर देना है and उसके बाद आपकी जो application है वो successfully submit हो जाएगी and उसके बाद सबसे लाशन में आपके सामने thank you का एक message आएगा और your online application has been completed का भी message आपको दिखाई दे जाएगा और यहां पर आपको साफ साफ लिखा हुआ दिखाई देगा and SBI card representative will reach out to you soon to verify your details कुल मिला के आपके registered address के उपर एक bank का agent आएगा और वो आपके address पे आपके KYC को complete कर देगा और आपका credit card आपको मिल जाएगा अगर आपको अपने credit card के status को फिर से check करना है तो आप video के description में दिए गए link को follow करके फिर से SBI की official website पे जाएगे personal details को fill कीजिए mobile number enter करें, OTP डालें और उसके बाद आपको continue पे click करना है और उसके बाद आपके जो application का status है वो आपको show हो जाएगा कि आपकी जो application है वो अभी कहां तक पहुँच चुकी है